और पहाडों पर जिस बर्वारी के लिए लोग तरस रही थी, वहीं कुदरत ने सब की मुराद पुरी कर दी है वादियों के साथ साथ सडकों पर भी बर्व की चादल चढ़ी हुई है तीन पहाडी राज्यों में अच्छी खासी बर्वारी हो रही है और बर्वारी होने से दिक्कतें भी खड़ी होने लगती हैं कौन सी दिक्कतें हैं इस रुपोर्ट में आपको ने खाते हैं पहाडों पर जमकर बर्फ बारी हो रही है हर तरफ सफेदी छाई हुई है जमू कश्मीर हिमाचल की वादिया बर्फ से गुलजार है वहीं उत्राखंट के पहाडों में भी अच्छी बर्फ बारी हो रही है इन्छे तस्वीरों में देखे ऐसा लग रहा है मानू पहाडों पर हिम्यूग लोट कर आ गया है जहां तक नजर जाएगी बस बर्फी बर्फ दिखाई देगी जम्मू कश्मीर के डोडा में भारी बर्फ बारी हुई है जिसके बाद तो दूर दूर तक बस बर्फी बिच्छी हुई है सडकों से बर्फ हटाने का काम किया जा रहा है श्री नगर में भी अच्छी बर्फ बारी हो रही है सडकों पर दो इंच से जादा बर्फ जमी हुई है सलानियों की तो बहार ही आ गई वो जम कर मस्ती कर रही आप देख सकते हैं यह नजारा पहल गाम का नहीं सोर्मर का नहीं गुलमर का नहीं बलके शेनगर की सडकों पर ये नजारा आपको देखने को मिल लहा है कि किस तरीके से यहां पर बर्फबारी हो रही है लगभग चार से पांच इंच की जो बर्फ़ है वो सडकों पर जमा हो गई है एक सफेद मोटी चादर जो है बर्फ की वो बिशी हुई नजर आ रही है आप देख सकते हैं कि किस तरीके से बर्फबारी हो रही है इस बर्फबारी का लोगों को बेसबरी से इंतजार था इसके लिए लोग दौाएं कर रहे थे कश्मी की उची उची वादियों में हर जगे बर्फ दिखाई दे रही है इतने कचिन हालातों की बीच सेना के जवार एक गर्वती महिला के लिए देव दूद बन गए कुपवाड़ा में जवानों ने एक गर्वती महिला को अस्पताल पहुचाया क्योंकि बर्फबारी से रास्ती बंद हो चुकी थी देश की कोने-कोने से सेलानी गुलमाल्ग पहुची हुए है वहीं विदेशी पर्टक भी कश्मीर टूर पर आये है स्कींग को लेकर रोमाज दिखाई दे रहा है पर बर्बारी हुए है और टूर्स्टी भी काफी खुश है और सभी लोग है यो मुंतजिर थे आज तक बरबारी हो और क्या कहेंगे आप इस हावाले से टूरिज्म क्या हावाले से गुलमर्ग जो है हमारी ये राउंड डेस्टिनेशन है और खासकर ये स्नोफॉल में विंटर में और भी ज्यादा खूबसुरत लगती है यहाँ पर हम जो स्कींग कराते हैं विंटर में उसके लिए काफी एडवेंचर एक्टिविटीज हम लोग कराते हैं और हर कोई पु रामबन की इस मनमोहक तस्वीरों को देखिए बर्फ से दूर दूर तक सब ढख चुका है फुल्वावा में भी बर्फ बारी को लोग तरस रहे थी त्राल में भी हर तरह बर्फ ने डेरा जमाय हुआ है बर्फ बारी से जहां स्थाने लोग खोशाली की उमीद लगाय हुए है तो वही खराब मौसम दिक्कते भी पेश कर रहा है ले में बर्फ गिरने से हवाई और सड़क यातायात पर बड़ा असर पड़ा है मीना मार्ग में बारा इंच बर्फ बारी हो चुकी है हे माचल प्रदेश की बात करें तो यहां की उचाई वाले इलाकों में हर तरफ बर्फ ही नजर आ रही है डलहौजी में बर्फ बारी का आनंद लेने के लिए परिश्टकों की संख्या बढ़ कई है शिमला में भी बर्फ बारी से हर तरफ सफेद उचाला फैला हुआ है काफी समय बाद लोगों की मन की मुराद पूरी हुई है लाहौल स्पीती में भी बर्फ बारी का दौर लगातार जारी है इससे कडाके की ठंड पड़ रही है नियुन्तम तापमान माइनस 6 डिक्री तक पहुच गया है वहीं उत्राखण में भी मौसम की चाल पूरी तरह से बदल चुकी है उत्रकाशी के गंगोत्री, यमनोत्री, हर्शिल समेथ उचाई वाले इलाकों में बर्फ बारी लगातार जारी है चमोली की ग्रामीन एलाके भी बर्फ से ढके हुए है चारो तरफ बर्फ ही बर्फ दिखाई दे रही है एक दरजुन से ज़ाद गाओ पूरी तरह बर्फ से ढके हुए है चक्राता में सड़कों पर बर्फ ने घर बना लिया है यहाँ स्नोबलोवर मशीन से सडक की बर्फ अटाई जा रही है